हमारे देश को गरीबी, भूखमरी और बेरोजगारी से मुक्त करो। हे भगवान, हमारे देश को सुखी, समृद्ध, संपन्न बनाओ। भगवान, हमारे देश को विश्व गुरु बनाओ। हमारे देश को दुनिया की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनाओ और उसी के लिए ये कार्य करने के लिए मोदी जी को और हम सबको आप आशीर्वाद दो, ताकत दो। बहनों और भाइयों, 2014 में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने और मुझे उस समय रोड ट्रांसपोर्ट विभाग का मंत्री बनने का सौभाग्य मिला। रोड के साथ साथ मेरे पास शिपिंग और पोर्ट भी थे और उसके साथ बाद में MSME भी आया था और अविरल निर्मल करने के लिए गंगा की जिम्मेदारी भी मेरे ऊपर आई थी। मुझे बहुत खुशी है कि पारादीप पोर्ट में इस पोर्ट को वर्ल्ड स्टैंडर्ड का बनाने के लिए मैंने करीब 4.5 से 5 लाख करोड़ रुपए के अनेक कार्यों को मंजूरी दी और वो कार्य पूरे हुए। इतना ही नहीं तो ये जो समुद्र किनारा है, ये आपकी सबसे बड़ी ताकत है। मैं जब शिपिंग मंत्री था तो कोचीन में हमारा रिसर्च इंस्टीट्यूट है शिपिंग मिनिस्ट्री का, उन्होंने एक ट्रॉलर का संशोधन किया जिसकी कीमत केवल 1.25 करोड़ रुपए है। हमारे जो फिशरमैन है वो केवल समुद्र में 10 नॉटिकल माइल जा सकते हैं। हमने ऐसा ट्रॉलर तैयार किया कि जो समुद्र में 100 नॉटिकल माइल जा सकता है। और इतना ही नहीं, वो ट्रॉलर बनाकर जो हमारे तमिलनाडु के फिशरमैन थे, कभी कभी श्रीलंका के एरिया में घुस जाते थे, उनको हमने ये ट्रॉलर भी दिए और इसके लिए एक स्कीम भी बनाई। जैसे फार्मर प्रोड्यूस कंपनी होती है, वैसे फिश प्रोड्यूस कंपनी तैयार करके हमारे 10-10 मच्छीमार फिशरमैन इकट्ठा हो और फार्मर प्रोड्यूस कंपनी जैसे फिश प्रोड्यूस कंपनी तैयार करे और उनको ये उपलब्ध करने की योजना भी हमने तैयार की।
और ये योजना अभी Odisha में नहीं आई, ऐसा मुझे संदीप बता रहे थे। अगर ये योजना आएगी तो Odisha के फिशरमैन समुद्र में 100 नॉटिकल माइल दूर अगर जाएंगे तो फिश का उत्पादन 7 से 8 गुना बढ़ेगा और डॉलर में फिशरमैन पैसे कमाएंगे और आपका जीवन बदल जाएगा। ये योजना मैंने तैयार की थी।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା, ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।